जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है राकेश और Redmi Note 10 series launch हो गई ना।
Super AMOLED display.
ये फोन अपने आप में एक नया ट्रेंड स्टार्ट करने वाला है 2021 में। क्यों कह रहा हूं मैं ये ये बात करने वाला हूं, ओपिनियन क्या मेरा इस फोन से रिलेटेड वो बताऊंगा, और साथ में प्राइसिंग से रिलेटेड मतलब कैसे इन्होंने इस हिसाब से किस हिसाब से प्राइसिंग कंट्रोल करके एक सामने जो आपके प्राइसिंग आई है, ये वैसे पूरे 10 सीरीज की प्राइसिंग है। तो पूरी बात करते हैं। और अगर आप नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब, और साथ में अगर आपको नोटिफिकेशन की प्रॉब्लम आ रही है एक बार अनसब्सक्राइब करके दोबारा सब्सक्राइब कर देना बेल आइकन के साथ, तो ये ऐसे आप कर सकते हो, लेकिन भूल मत जाना भाई अनसब्सक्राइब करके <laughs> गड़बड़ हो जाएगी। ओके, तो एक तरफ अगर आप ध्यान से देखो आजकल क्या हो रहा है, पिछले साल से मतलब प्राइसिंग बढ़ रही है, टैक्स बढ़ चुके हैं, कई रीजन है जिसकी वजह से प्राइसिंग बढ़ रही थी। मतलब 2019 के कंपैरिजन में फ़ोन हमें ना ऐसे इंटरेस्टिंग प्राइसिंग पे या फिर एक जो किलर प्राइसिंग स्पेसिफिकेशन ऐसा कुछ लेकर आए, ऐसा कुछ देखने को मिल ही नहीं रहा था। अभी मैं 2019 से कंपैरिजन नहीं कर रहा हूँ, वो अपने आप में बहुत मतलब तगड़े वाला साल था स्मार्टफोन की दुनिया का। और उसी साल में एक फ़ोन आया था Redmi Note 7 Pro, जिसने एक नया ट्रेंड स्टार्ट किया था। स्नैपड्रैगन 675 आया था उस टाइम, 48 मेगापिक्सल कैमरा आया था ऐसे ग्लास बैक वगैरह के साथ। फिर वो चीज़ें बहुत सारे ब्रांड ने फॉलो किया था, और मैं इस मामले में मानता हूँ कि रेडमी ट्रेंड कई सारी चीज़ों के लाइक ऐसे क्या करता है, ठप्पा लगाता है ट्रेंड पे। और उसके बाद लेकिन जितने फ़ोन आए ना, 8 Pro, 9 Pro, 9 Pro Max, वो मैं ये नहीं कहूँगा कि कुछ भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था, अच्छे थे फ़ोन अपने अपने लेवल से। उसका मैंने रिव्यू किया हुआ, जो भी अच्छा बुरा था वो तो बात की बात है। अभी है 2021 और आप एक मिड रेंज स्मार्टफोन में ये सोचो कि आपको मिल जाए एक super AMOLED display, जो अभी हर किसी को चाहिए, क्योंकि रेडमी इस पर काम ही नहीं कर रहा था। K20 Pro के बाद भूल गए थे super AMOLED ये लोग, लेकिन super AMOLED display साथ में 120 हर्ट्ज HDR10 के साथ, गोरिल्ला ग्लास 5, 1200 निट्स की ब्राइटनेस, 5000 अराउंड 5020 mAh की एक battery, 33 वोल्ट का एक charger, LPDDR4X RAM, UFS 2.2 storage. उसके बाद अगर ये फ़ोन भारी बहुत बनाने लग गया था रेडमी फ़ोन, अभी सुपर एमोलेड की वजह से क्या है थोड़ा वेट वगैरह कंट्रोल करना ईजी हो गया ना। यहाँ पर 200 ग्राम से हल्का नीचे फ़ोन, डुअल स्पीकर, तो ये ना ऐसे मिड रेंज में स्पेसिफिकेशन इंटरेस्टिंग है भाई। अगर अगर हम लोग प्राइसिंग की बात करें, 10 Pro Max six G B sixty four G B से मतलब 19,000 से शुरू हो रहा है, बाकी तीनों तीन वेरिएंट में ये प्राइसिंग आपके सामने। बाकी ऐसे कैमरा वैमरा तो आप जानते हो मोह माया है <laughs> क्योंकि 108 मेगापिक्सल गुड, मी 10i का कैमरा अच्छा था। और बात करते हैं रियल वर्ल्ड की बात करेंगे जब फ़ोन आ जाएगा मेरे हिसाब से, तो कैमरे को साइड में रखते हैं। सो ये जो इन्होंने प्राइसिंग कंट्रोल की ना, क्या किया इन्होंने, थोड़ा सा मेंटोस खाया इन्होंने। <laughs> मेंटोस कैसे खाया, लाइक अगर आप ध्यान से देखोगे साइड में यहाँ पर मिलता है फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर, एमोलेड होने के बावजूद इन डिस्प्ले नहीं है। और ये पहला फोन नहीं है, सैमसंग F62, M51 भी ऐसे फोन है जिनमें साइड में ही है सुपर एमोलेड होने के बावजूद। तो ये आपकी पर्सनल पसंद पर है, मतलब ये कॉस्ट कटिंग किया गया। और दूसरा सबसे बड़ा जो कॉस्ट कटिंग पता कैसे हुआ, वो है इसका processor स्नैपड्रैगन 732G, और ये सेम processor पोको X3 में था, है अभी भी है, मतलब निकाला नहीं है मैंने। <laughs> तो ये जो processor है लाइक एक फोर जी processor है और पहले आया था ये। आपने देखा होगा कि अभी क्या चल रहा है, 5G की ऐसे मार चल रही है पूरी एक तरीके से, सबके सब 5G में घुसे हुए हैं। नेटवर्क कब आएगा वो सारी बात की बातें हैं, बट हाँ 5G का एक कंपटीशन जो चल रहा है बहुत बुरी तरह चल रहा है। जैसे ये है ना नार्जो 30 प्रो सबसे कम price में 5G लेकर आया था, मतलब एक तरीके से जो 5G चल रहा है। तो यहाँ पर होता क्या है कि ब्रांड को जब एक processor कंपनी से डील करनी पड़ती है तो इसमें भी क्या होता है, एक पैसा देना पड़ता है, जाहिर सी बात है उनको उस हिसाब से सारी चीज़ें मैनेज की जाती हैं। और नए processor के साथ हमेशा ब्रांड को ज़्यादा पैसा देना पड़ता है, जिसकी वजह से जैसे 765G है, 750G है, ऐसे processor में ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो इन्होंने क्या किया, 732G लिया, तो ये एक 4G processor है। तो एक सबसे बड़ा तरीका यहाँ पे निकाला शाओमी ने इसको बैलेंस करने के लिए। तो यहाँ पर सबसे बड़ी कॉस्ट कटिंग हो जाती है। तो चाहे 720G हो, चाहे 730G हो, चाहे 732G हो, ये सारे आसपास ही परफॉर्म करते हैं। अंतुतु स्कोर वगैरह साइड में करते हैं हम लोग। तो ये वाला ऐसे दिमाग लगाया इन्होंने मेन, क्योंकि किसी ने भी नहीं दिया था अभी तक <laughs> इस रेट में सुपर एमोलेड के साथ 120 हर्ट्ज। तो ये 10 pro max है ना, अगर 10 pro max का जो बेस वाला वेरिएंट है 664, इसमें 64 मेगापिक्सल का कैमरा लगा दो, उसके बाद ये रेट बन जाता है सबसे हायर वेरिएंट 10 pro का, eight G B RAM, one twenty eight G B internal, बाकी सब सेम है पूरा फोन। बाकी सारी प्राइसिंग आपके सामने। और अगर आप मुझसे पूछेंगे ना तो जो इसका six one twenty eight G B है ना, सेवनटीन थाउजेंड, ये मेरे हिसाब से बेस्ट कॉम्बिनेशन है। हालांकि कुछ कार्ड वगैरह डिस्काउंट वगैरह भी है कार्ड पर, वो एक अलग बात होगी, बट ये बेस्ट कॉम्बिनेशन समझ में आया मुझे। रियल वर्ल्ड में मैं टेस्ट करूंगा, हाँ 108 मेगापिक्सल 64 मेगापिक्सल में कितना फर्क है। तो प्राइसिंग स्पेसिफिकेशन से मुझे नहीं लगता है यहाँ पे शिकायत की जा सकती है, बट हाँ मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है, आप बताना एग्री करते हो कि नहीं। मुझे लगता है जो ये 9 Pro Max नहीं, मतलब 10 Pro Max बोलना था, ये वाला है ना जो, इसके अंदर इनको क्या करना चाहिए था, स्नैपड्रैगन 750G या फिर 765G डाल देते। इससे क्या होता, लाइक एक ऑप्शन ऐड हो जाता है जिसको 5G phone देखना है, और कहीं ना कहीं वो processor भी थोड़ा ज़्यादा कैपेबल है। Mi 10i में हमने ये processor देखा भी है, क्योंकि प्रो मैक्स का रेट ज़्यादा है ना, ऐसे मतलब प्रो के कंपैरिजन में सिर्फ 108 मेगापिक्सल कैमरा लगाने से। लेकिन अगर एक ये चीज़ ऐड कर देते मेरे पर्सनल ओपिनियन से, तो लोगों के पास ऐसे मतलब शिकायत नहीं रहती, जिन लोगों के मन में ऐसे 5G वगैरह चलता है उनके लिए कह रहा हूँ। और सबसे बड़ा सवाल ये है कि सेवन थर्टी जू सेवन थर्टी टू जी इसका जो processor है M I U I twelve जो मिलता है इसके साथ, बाय the way 12.5 भी मिल जाएगा अपडेट के साथ। तो M I U I twelve थोड़ा सा हैवी है, फिर 120 हर्ट्ज, फिर उसके बाद स्नैपड्रैगन 732G, मतलब एक बहुत हाई लेवल का processor भी नहीं है, ऐसे लो लेवल का भी नहीं है। इनका जो कॉम्बिनेशन है ना वो रियल वर्ल्ड में कैसा परफॉर्मेंस देगा, क्योंकि अगर बात करें Mi 10i और मेरे पास एक और फोन है, ये है लाइक Mi 10T, इसका जो एक्सपीरियंस है ना, ये 144 हर्ट्ज है, लेकिन 865 है इसके अंदर, तो एक डिफरेंस मिलता है ऑप्टिमाइजेशन में। ये सारा टेस्ट करने के लिए मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बस आपको ये बताना है कि मैं तीन के तीनों आप चाहते हो इस चैनल पे, या दो चाहते हो, या फिर एक देखना वीडियो आपकी, आप कमेंट सेक्शन में आप बताओ, आपके लिए डेफिनेटली वीडियो मिल जाएगी। लेकिन एक बात तो कंफर्म है, अब एक ट्रेंड स्टार्ट होने वाला है बीस हज़ार से नीचे super AMOLED with 120 hertz. काफ़ी सारे फ़ोन आने वाले, तो मुझे लगता है आपका जो भी फेवरेट ब्रांड है उन सभी में कुछ ना कुछ ऑप्शन आपको इस महीने मिल सकते हैं ईजिली। आप किस ब्रांड के किस फ़ोन का वेट कर रहे हैं बाकी आप बता सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।